देश पेचकर अंग्रेचों से मोटा केश ले सकते थे स्विदेशी का नारा देकर दिन भर चर्खच लाते थे देश का खर्चा जादा ना हो आधाले पुझलाते थे आधी आजादी का बापु तुमको ही हकदार कहूंगी कोई पिरोधी तेरा होगा मैं उसको गदार कहूंगी लेकिन देश के पटवारे पर बापु गुस्टा कन जाता है गुस्टे के बदले किसी गौड़ से का मंदिर बन जाता है भारत माता की छाती पर चलता आरा रुका तुम से पटवारा रुका नहीं तुमने अरे तुमने बापू बोला था यह शाक नहीं चटने दूँगा और इंच इंच कढ़ जाओंगा कर देश नहीं बढ़े दूँगा और चन्दा सूरत धर्ती अंबर सारे हिशर दिन्दा थे जिस दिन देश बटा भापो उस दिन तुम भी जिन्दा थे 40 लाख मृत लोगों का जिम्मेदार किसे लिखूं देश बटने बालों में बोलो कगदार किसे लिखूं अर कितनी थी आखें कितनी थी आखें जो रोते रोते पथराई थी पूछ रही लावारिश लासे जो कुद्टों ने खाई थी हिंदुस्ता की माटी का परिवेश अधर में छोड़ दिया अर फोड़ार के भी बापु देश अधर में छोड़ दिया अर दो थपड के बदले एद थपड तो मारा करते अर भटवारा ही करना था तब ढ़ंसे भटवारा करते धन्यवाथ झाल